नमस्कार, मेरा नाम है शिवम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. आज हम लोग जिस विषय पे वार्ता करने वाले हैं वो एनाटॉमी से संबंधित है और क्विक मेरे पास अभी एक संदेश आया कि सर हमें बड़ी कृपा होगी यदि आप थोड़ा सा हड्डियों के विषय में हमें जानकारी दे पाएँ तो। विषय में कि आखिर ये अस्थि जो तंत्र है ये किस तरीके से कार्य करता है और मानव के शरीर में इसकी क्या उपयोगिता है। मैं आपके लिए बहुत सारी विषय वस्तु बताऊंगा और कुछ वीडियोस भी शेयर करूंगा, कुछ स्लाइड्स आपके सामने आएंगी तो आप बहुत आसानी से इस विषय वस्तु को जान पाएंगे। आइए शुरू करते हैं अस्थि परिसंचरण तंत्र। अस्थि परिसंचरण तंत्र को सामान्यतः दो हिस्सों में बांटा जा सकता है। एक होता है जिसको मुख्य भाग यानी कि अपर हिस्सा कहा जा सकता है और दूसरा होता है अपेंडिकुलर यानी कि जो अलग सेक्शन में बांटा, यानी कि दूसरा हिस्सा जो मुख्य तौर पे माना जाता है। आंग्ल भाषा में इसे एक्सियल और अपेंडिकुलर भी कहा जाता है, यानी कि अक्षीय तंत्र होता है और एक क्या कहते हैं अक्षीय तंत्र, यानी कि जो नीचे की तरफ हो या दूसरे ग्रिडल की तरफ चलता हो। जैसे अपेंडिकुलर का मतलब जिसमें हाथ पैर आ गया और एक्सियल का मतलब जो कि मुख्य अक्ष आपका बनाता हो, जिस आधार पे आपकी समस्त शरीर कार्यमान हो। देखिए अक्षीय तंत्र यदि रहे तब तो काम चलेगा, अगर अक्षीय तंत्र ना रहे तो काम नहीं चल सकता है। ठीक उसी प्रकार अगर अपेंडिकुलर तंत्र ना रहे तो काम चल सकता है। अपेंडिकुलर अगर कट भी जाता है तो भी चीजें चलायमान हो सकती हैं। आइए देखते हैं आगे क्या है इसका, क्या एक्सियल में क्या क्या चीजें आती हैं। तो सबसे पहले तो जो ये मुंडी है यानी खोपड़ी, और उसके बाद स्पाइन की जो स्पाइनल है पूरा हिस्सा स्पाइन का, स्पाइनल यानी कि जो आपकी रीढ़ की हड्डी है वो, और sternum, और साथ में रिब रिब की जाती है। स्पाइन को यदि देखा जाए, स्पाइन के कॉलम को देखा जाए या वर्टिब्रल कॉलम को देखा जाए तो मुख्य तौर पे ये हालांकि होती तो चौंतीस है, लेकिन छब्बीस मुख्य रूप से हमें हमें दिखती है। छब्बीस में भी चौबीस मुख्य होती हैं, जिनको आप अगर देखेंगे तो cervical, thoracic, lumbar, sacrum के तौर पे जानी जाती है। मुख्य तौर पे जो कार्य करती है वो आपका ये thoracic रीजन जो होता है, जो बेसिकली टी ट्वेल्व बारह ये पूरा रीजन होता है, ये बड़ा कार्य कार्यकारी होता है। इसके अलावा रिब केज को अगर देखा जाए तो रिब केज बेसिकली चौबीस होती है, यानी कि बारह जोड़ी होती है। सात जोड़ी को ट्रू रिब केज कहा जाता है और पांच जोड़ी को फॉल्स रिब केज कहा जाता है। और यहाँ पे कुछ फ्लोटिंग रिब केज भी होती है, यानी कि निकलती तो है वो स्पाइन से, लेकिन वो जाके आगे कहीं जुड़ नहीं रही होती है। बाकी की चीजें बड़े आसानी से sternum की हड्डी में आके जुड़ जाती है। रिब केज का कार्य होता है कि ये आपके लंग्स को और हृदय को सुरक्षित करे। ठीक है, bones का एक बड़ा महत्वपूर्ण कार्य होता है रक्त का निर्माण करना, खास करके bone marrow में जो रक्त का निर्माण होता है वो बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। इसके अलावा अगर अस्थि परिसंचरण तंत्र को देखें, जिसमें अगर अपेंडिक्स हिस्से को देखा जाए, अपेंडिकुलर हिस्से को देखा जाए, अपेंडिक्स सॉरी अपेंडिकुलर हिस्से को अगर देखा जाए तो हमें हाथ और पेल्विक ग्रिडल्स और लेग बोन देखने को मिल जाता है। इसमें शोल्डर और जो बोन ऑफ ब्यूटी होती है, इसे भी मुख्य तौर पे लिया जाता है। अब अगर शोल्डर गिर्डल को देखा जाए तो इसमें इसमें चार हड्डियां आती हैं, जिसमें आपकी clavicle बोन होती है, जिसको ब्यूटी बोन भी बोलते हैं सामान्य भाषा में, या collar bone बोला जाता है, और दो scapula होती है, जो दोनों कंधे की, जो जिसे सामान्य भाषा में shoulder blade बोला जाता है। हाथों में अगर देखा जाए तो एक हाथ में तीन हड्डियां मुख्य तौर पे, अगर जो लॉन्ग बोन देखा जाए तो तीन मुख्य तौर पे देखने को मिलती हैं। एक होती है humerus, फिर radius और ulna, है ना। और बाकी जो अगर हाथ का देखा जाए phalanges और ऐसे ही पैर का टार्सल्स, मेटाटार्सल्स, तो उसका भी एक अपना प्रक्रम होता है। radius और ulna, और ऐसे ही radius और ulna, और उसके अलावा पैर में देखेंगे आप तो tibia फिबुला भी देखने को मिलेगा। आगे हाथ में आप छोटे अस्थियों को देखेंगे आप तो wrist bone जिसको बोलते हैं, कलाई की जो हड्डियां होती हैं। इसके अलावा क्या कहते हैं carpals आपको देखने को मिल जाएंगी, है ना, जिसमें पांच metacarpals होती हैं जो आपके पंजे की हड्डी होती है, और चौदह phalanges होती है, यानी कि जो उंगलियां होती हैं बेसिकली उसे phalanges के तौर पे जाना जाता है। अब ऐसे ही पैरों में भी ठीक इसी प्रकार का वर्णन होगा, अभी आगे चल के देखते हैं। फिर पेल्विक गिर्डल की बात करते हैं तो पेल्विक गिर्डल में दो, अगर आप देखेंगे तो दो हिस्सों में निकला हुआ होता है, लेकिन वास्तविकता में होती एक ही अस्थि के तहत होता है बीच में। अच्छा, ये वही पेल्विक गिर्डल होता है जिसको देख के ये बताया जा सकता है कि ये अस्थि कंकाल पुरुष का है या महिला का है, ठीक है। अब इसके जो तीन हिस्से मेजर हैं उन, उनका वर्णन हो रहा है। सामान्य तौर पे इसे इलियम, इशियम और सिम्फेसिस बोला जाता है, जिसे प्यूबिस बोला जाता है। यही प्यूबिस ओपन होता है तो बच्चे का जन्म आसान हो जाता है। इसके अलावा जो ज्वाइंट होता है, बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट का ये हिस्सा होता है, इनमें फीबी femur होती है, और इसके अलावा दो अस्थियां होती हैं पैर की, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, tibia और फिबुला बोलते हैं। femur सबसे बड़ी अस्थि है, शरीर में सबसे ज्यादा रक्त निर्माण में इसी का योगदान होता है, और साथ में शरीर के स्वस्थ रहने में इसका बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि bone marrow इसकी जो होती है वो बहुत अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके और उसके बाद रक्त परिसंचरण में योगदान देती है। फिर बात आती है patella की, जो आपके घुटने की अस्थि है, और tibia फिबुला जैसा मैंने आपको बताया जो कि नीचे की तरफ होती है। अब बात करते हैं पैर के पंजे की। पैर के पंजे को भी ठीक उसी प्रकार जैसे हाथ का पंजा होता है वैसे ही यहाँ पे भी है। सात टार्सल्स आपको देखने को मिल जाएंगी, उसके बाद पांच मेटा टार्सल देखने को मिल जाएगी जो कि पंजे में आगे होती है, और चौदह अगेन phalanges यानी कि उंगलियों की अस्थियां देखने को मिल जाएगी। ये कुल अस्थि मिला के अगर इन सबको देखा जाए तो ये आपके अस्थि परिसंचरण तंत्र का मेजर हिस्सा बनता है। अब आप हील को भी देख रहे हैं, हील जो होती है जिसको कैल्सिनियस बोला जाता है, शरीर में कई बार अस्थि का दर्द होता है तो उसमें हील्स का बहुत बड़ा योगदान होता है। हड्डियों में यानी जो ये हील की हड्डी होती है इसमें बहुत हद तक दर्द होना शुरू हो जाता है। तो ये अगर ऐसी अस्थियों का दर्द हो रहा है जहाँ पे हड्डी, कई बार आप सुनते होंगे कि हड्डी बढ़ जाती है या ऐसा कुछ है, तो वो भी एक calcium रिलेटेड या फिर आप ये कह सकते हैं कि खान पान से संबंधित, या ये कह सकते हैं कि रक्त में बहुत सारी जो गंदगी है वो बढ़ जाती है, तो ऐसा होता है। अब femur को देखते हैं। femur को बेसिकली अगर इसको एनाटॉमिकली देखा जाए तो दो इसमें हिस्सा देखने को मिलेगा, एक अपर हिस्सा जहाँ पे वो बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के तहत वो ज्वाइंट हो रही है और एक निचला हिस्सा जहाँ पे वो दूसरे अस्थि के साथ में जुड़ाव रखती है। इसमें भी क्या कहते हैं अस्थियों के जुड़ाव के लिए भी दो हिस्सा बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। अब इसके विषय में मैं वर्णन करूँगा। अभी आप देखिए अस्थि को अगर बीच में से काटा जाए तो इसमें आप स्पंजी संरचना देख रहे होंगे और उसके अंदर आप देख रहे हैं कि ये किस प्रकार रक्त का जो पूरा तंत्र है वो वो कार्यरत है। ठीक है, अब इसका अगर और डीप वर्णन किया जाए कभी तो मैं इसके विषय में बताऊँगा कि कैसे ये अस्थियों का निर्माण होता है और कैसे ये अस्थियाँ आगे बढ़ती हैं और कार्य करती हैं। फिर अब बात करते हैं जॉइंट्स की कि जॉइंट्स कैसे कार्य कर रहा है। तो बेसिकली जॉइंट्स को मुख्य तौर पे तीन कैटेगरीज में बांट दिया जाता है। पहला ये है कि किस प्रकार का मूवमेंट है उस हिसाब से। तो अगर जैसे मान लीजिए कि अभी हाथ का ही मैं आपको बता रहा था, फिर डोर ज्वाइंट होता है, बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट होता है, ठीक है, जिसमें हिप्स हिप्स आ जाती है, शोल्डर्स आ जाते हैं, शोल्डर सॉकेट जिसको बोलते हैं, तो शोल्डर सॉकेट के आसपास का हिस्सा। उसके बाद किस प्रकार का मूवमेंट है, तो मूवमेंट्स के अगर मूवमेंट में अगर बहुत हल्का हल्का मूवमेंट है, यानी आगे और पीछे दाएँ बाएँ बहुत हल्का हल्का मुड़ सकती है, तो वो हिस्सा आ जाता है, वो भी एक जॉइंट का प्रकार होता है जिसमें आपकी स्पाइन की vertebrae आ जाती हैं। उसके बाद फिर आपके जो मस्तिष्क की अस्थि होती है, यानी कि सर की जो अस्थियाँ होती है जिसमें फ्रंटल होती है, ऑक्सीपिटल होती है, पैराइटल होती है, इनका भी बहुत योगदान होता है, लेकिन ये मूवेबल नहीं होती। जब बच्चा छोटा होता है तो ये बहुत इस समय होती है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है तो वापस से जुड़ के एक अस्थि बनती चलती चली जाती है। ठीक है, तो ये पूरा पूरा जो है ये मैंने आपको बताया अस्थि संचरण, अस्थि तंत्र से संबंधित विषय वस्तु। अस्थियों को अगर और अगर मैं एक एक का नाम बताऊं आपको कि कैसे कौन कौन सी अस्थि कार्य करती है, तो सबका एक बड़ा बड़ा डिस्क्रिप्शन नाम हो जाएगा। अगर एक एक अस्थि का आपको नाम लिखना होगा तो उसके लिए भी मेरे को एक वीडियो बनानी पड़ेगी। अगर आप चाहें तो अभी भी लिख सकते हैं। सबसे पहले अगर आप फेशियल बोन की बात करते हैं कि फेशियल बोन में किस कितने कौन कौन सी हड्डी आने को देखने को मिल जाती है, तो फ्रंटल होती है, फिर पैराइटल होती है, सेफेनॉइड BONES होती है, टेम्पोरल होती है, नेजल बोन होती है, नाक की जो होती है, जाइगोमेटिक होती है जो गाल वाली होती है, वूमर जो नाक का बिल्कुल अगला हिस्सा होता है, फिर मैक्सिला होता है और मैंडिबल होता है। इस प्रकार से अलग अलग अस्थियों का नाम अगर आप देखेंगे तो अलग अलग होता जाएगा। मस्तिष्क की अस्थियां अगर देखा जाए तो फ्रंटल हो गया, पैराइटल साइड वाली हो गई, टेम्पोरल कान के पास के आसपास हो गई, ऑक्सीपिटल थोड़ी पीछे वाली हो गई, एथमॉइड यहाँ आंख के पास में हो गई, और सेफेनॉइड अगेन इसी के बगल में यहाँ पे सेफेनॉइड बोन हो जाती है। तो ये फेशियल बोन होती है। ठीक है, इसमें ही इसी इसी के नाम में ज्यादा कंफ्यूजन होता है, इसके अलावा और विशेष कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक अस्थि होती है सामान्यतया गले में होती है जिसको हाइड के नाम से जाना जाता है। अगर आप इन सबको कैलकुलेट करेंगे तो आप पाएंगे कि 206 अस्थियां आपके शरीर में इस समय एट प्रेजेंट हैं। बच्चों में 300 अस्थियां होती हैं। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है femur, सबसे छोटी अस्थि होती है स्टेपिसिंकस मीलियस। स्पाइन को अगर हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसमें क्या कहते हैं cervical मिलेगा आपको साथ, उसका thoracic बारह, फिर lumbar पांच देखने को मिलेगी, फिर आ, क्या कहते हैं coccyx और sacrum और coccyx देखने को मिल जाती हैं। कुल मिला के अगर थोड़ा सा योगिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो 24 मुख्य माना जाता है cervical, thoracic और लंबर को। क्यों? क्योंकि 24 मंत्र गायत्री का होता है, 24 अक्षरीय गायत्री महामंत्र होता है और उसका अपना योगदान होता है। बस अभी की वीडियो में इतना ही, देखते हैं अगले वीडियो में थोड़ा सा आगे और इस विषय पर मैं गहन चर्चा करूंगा। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।